नमस्कार, आज फिर उपस्थित हुआ हूं हस्तरेखा में एक ऐसा विषय लेके जो हमारी और आपकी या फिर हर व्यक्ति की लगभग लगभग एक सोच होती है। एक सामान्य सी उम्र में अगर कहा जाए, उम्र के दायरे में अगर कहें तो ये सोच ज्यादा उभरती है। एक प्रश्न आता है कि मेरा प्रेम विवाह होगा कि नहीं होगा, या मेरा प्रेम चलेगा कि नहीं चलेगा, शादी कैसी होगी। माँ बाप पूछते हैं मेरा बेटा या बेटी शादी के बाद सुखी रहेंगे कि नहीं रहेंगे। इससे संबंधित कुछ रेखाएं मैं बताऊंगा आपको। हालांकि ये देखना बड़ा कठिन है, उसमें कहीं कोई दोहरा इतना सरल नहीं है, लेकिन मैं सरल तरीके से आपको बताऊंगा और सरल तरीके से आपको समझाऊंगा और कहीं ना कहीं आप समझ भी जाएंगे। बहुत कुछ ऐसा देखना पड़ता है। कुछ रेखाओं के माध्यम से आज हम बात करेंगे विवाह या प्रेम विवाह या प्रेम की बात करेंगे। तीनों चीजों की अगर मैं बात करूं, प्रेम की बात करेंगे, एक एक करके बिंदुवार सारी चीजों पे बात करेंगे। ये है आपकी हृदय रेखा। एक मजे वाली बात करते हैं, उसके बाद जो है फिर कार्यक्रम को शुरू करते हैं। देखिए, यहां पर हम लोग सामान्यतः अगर कहा जाए मुख्य कई जगह से विवाह देखा जाता है, यहां से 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 देखा जाता है। और उन सबों का अगर कहा जाए तो ये मुख्य केंद्र है चंद्रमा। बहरहाल एक मजे वाली बात करते हैं, उसके बाद जो है फिर कार्यक्रम को शुरू करते हैं। मजे वाली बात भी रेखा से संबंधित है। यह विवाह की रेखा है। विवाह की रेखा अगर कहा जाए, पहले पहले का मतलब जैसे ये ये रेखा है विवाह की, ये पहले आपकी जो है आगे अगर कहा जाए गहरी और चौड़ी है और बाद में हल्की हो रही है, बाद में जाके पतली हो रही है। पहले गहरी और चौड़ी है, बाद में धीरे धीरे आगे जाके पतली होगी। इस जगह पे होती है, छोटी सी होती है, किसी का हाथ में बड़ी सी होती है, ध्यान से समझिएगा। पहले गहरी और चौड़ी थी, उसके बाद धीरे धीरे आगे जाके पतली हो गई। इसका क्या मतलब है? ऐसे में कहा जाएगा कि प्रेम हो या विवाह हो, आरंभिक काल, शुरुआती दौर अगर कहें तो कहीं ना कहीं जोश भरा, बड़ा केयर करने वाले, बड़ा सब कुछ जो है। लेकिन जैसे जैसे जीवन बढ़ता जा रहा है वैसे वैसे केयर और सारी चीजें ठंडी होती जा रही हैं। ध्यान से समझिएगा, मैं जो कहना चाह रहा हूं उसको समझिएगा। अब वहीं पे अगर शुरुआती दौर में पतला है और बाद में चौड़ी है, बाद में चौड़ी है, ऐसे में कहा जाएगा कि शुरुआती दौर थोड़ा सा मंदार है, ठीक है, हो गई हो गई, हो गया हो गया, ठीक है, कोई बात नहीं। लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ेगा वैसे वैसे आपका प्रेम भी बढ़ेगा। वैसे वैसे अगर कहा जाए कहीं ना कहीं अपनी जिम्मेदारियों का वहन भी आप करेंगे, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है।
एक अच्छी चीज बताइए, ये संभवता जो है नाइन्टी, नाइन्टी से 95% अगर कहा जाए आपको दिखेगा। एक बात, जिन लोगों के हाथ में ये रेखा कटी फटी नहीं है, टूटी फूटी नहीं है, किसी प्रकार का दीप धाग धब्बा नहीं है इसके ऊपर, और ये भाग्य रेखा उनके हाथ में है, एक रेखा जाके जो है चंद्रमा के क्षेत्र से हल्का सा कर्व लेके, हल्का सा कर्व का मतलब ये हो गया, अगर कर्व नहीं भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ये अगर कर्व नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अगर ये रेखा है, ठीक है, इस टाइप की रेखा है, ऐसे में कहा जाएगा कि जातक का विवाह, जातिका का विवाह अच्छे परिवार में होगा, धनी कुल में होगा। अच्छे परिवार में, धनी कुल में जातिका का विवाह होगा या जातक का। चंद्रमा के क्षेत्र से कोई भी रेखा भाग्य रेखा को जाके मिलती है और ये इनकी विवाह की रेखा अगर स्पष्ट साफ है, ऐसे में कहा जाता है कि सगे संबंधियों से अगर चंद्रमा के क्षेत्र से कोई रेखा भाग्य रेखा पे मिले, एक है, दो है, तीन है, जो भी है, भाग्य रेखा से मिले, सगे संबंधियों से उसका भाग्योदय नहीं होगा, किसी बाहर के व्यक्ति के कारण उसका भाग्योदय होगा। और सबसे ज्यादा सटीक अगर कहा जाए तो ये महिलाओं पे बैठता है, बेटियों पे बैठता है, लड़कियों पे बैठता है। अगर उनकी ये रेखा दूषित नहीं है, ये रेखा है, जीवन साथी अच्छा होगा, अच्छे परिवार में जीवन होगा, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है। दूसरी बात देखिए, विवाह की रेखा अगर कहा जाए पीली है या फिर सफेद हो रही है, पीली या सफेद, तो विवाह के उपरांत, विवाह के उपरांत स्वास्थ्य से संबंधित चीजों में उतार चढ़ाव रहेगा। प्रेम संबंधों में ये दिक्कत देता है, जैसे अफेयर अफेयर चल रहा उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत देता है। बेटियों को खासकर मैं कहूंगा सावधानी रखना, धोखा ना खाना। एक चीज बहुत अच्छी बता देता हूं, अगर इस जगह पे आपके द्वीप का निशान है, द्वीप का निशान ऐसे समझ लीजिए, ये बड़ी सी बना दे रहा हूं, ये ये अगर इस जगह पे द्वीप का निशान है, वैवाहिक जीवन में ये कष्ट और कलह को दिखाता है, चाहे वो स्वास्थ्य की बात हो चाहे अन्य कोई बात हो। पति और पत्नी में आपसी तनाव को भी दिखाता है। विवाह रेखा के प्रारंभ में अगर है, शुरुआत, विवाह रेखा मतलब यहां से शुरुआत में है, तो ऐसे में कहा जाएगा कि जीवन विवाह के उपरांत शुरुआत में बड़ी दिक्कतें आएंगी, बीच में है तो मध्यकाल में दिक्कत आएगी, अंतिम में है तो अंतकाल में दिक्कत आएगी। जितनी लंबी होगी, लंबी का मतलब हो गया कि यहां से यहां तक, देखिए ये तो थोड़ा सा जब प्रैक्टिस करेंगे तब आपको समझ में आएगा, लंबी और छोटी, मोटा मोटा आप समझ लीजिए कि ये, ये सम, आ, होता है। एक बात, अब देखिए चंद्रमा की बात करते हैं।
ये कुछ लोगों के हाथ में इस टाइप से होता है। ये भी बहुत मजे वाली बात है। जिन लोगों के हाथ में ये रेखा हल्की है और ये रेखाएं ज्यादा गाढ़ी हैं, ठीक है, बहुत सारे ऐसे लोग देखे होंगे, अधिकारी हैं, राजनेता हैं, बड़े व्यवसायी हैं, उनकी पत्नियां बड़ी तेज हैं भाई। पत्नियों का प्रभाव अगर कहा जाए विशेष प्रभाव रहता है, विशेष व्यक्तित्व रहता है। या फिर ऐसा भी समझ सकते हैं, ऐसी, ऐसे आदमियों की पत्नियां जो है कहीं ना कहीं विशेष प्रभाव या विशेष व्यक्तित्व की होती हैं, अगर तेज होती हैं। अगर ये रेखा हल्की है, ये रेखाएं गाढ़ी हैं, तो ऐसे में कहा जाएगा कि जातक के ऊपर उसकी पत्नी का विशेष प्रभाव या विशेष व्यक्तित्व होगा और समाज या उनके पास जो काम करने वाले हैं जिन अगर उस पर भी कहीं ना कहीं उनका जो है प्रभाव होता है। इसी के उलट अगर ये रेखा पतली है और ये रेखा इससे ज़्यादा मोटी है, तो ऐसे में कहा जाएगा कि कहीं ना कहीं जो जातक है, जो आदमी है, उसका प्रभाव उसके महिला पे होगा। यही चीज इसको उल्टा कर लीजिएगा, पत्नी मतलब स्त्रियां जो है इसका विरुद्ध देखेंगी, जो मैंने बताया अपने उल्टे हाथ में देखिएगा जो मैं कह रहा हूं, ठीक है। जहां पर आ, महिला का है वहां पुरुष लगा लीजिएगा, जहां पुरुष का है वहां महिला लगा लीजिएगा, महिलाएं। अगर इसके विरुद्ध अगर कहा जाए तो ये रेखा आपकी जो है इसके मुकाबले ज़्यादा मोटी है, पत, पतली ये रेखा है, ये जो है थोड़ा सा गाढ़ी है। ऐसे में कहा जाएगा इसका विरुद्ध मतलब जातक का प्रभाव ज़्यादा होगा। अगर महिला के हाथ में महिला का प्रभाव ज़्यादा होगा, ठीक है। एक बात वहीं पे ये रेखा अगर कहा जाए पतली है और ये रेखा बराबर है, दोनों रेखाएं बराबर हैं, तो जीवन, वैवाहिक जीवन बेहद अच्छा होता है। सब कुछ आराम से सामान्यता जो है चलता रहता। बाकी तो सौ साल का जीवन है, कभी ना कभी थोड़ा मोड़ा तो होगा ही होगा, लेकिन थोड़ा मोड़ा होगा, ज़्यादा नहीं होगा। हल्का फुल्का अगर ये रेखा मोटा है तो भी विवाह अच्छा होगा, ये होगा तो थोड़ा सा दिक्कतें आएंगी। अगर ये थोड़ा सा ज़्यादा मोटा है, ये हल्का उससे हल्का है तो थोड़ा मोड़ा दिक्कतें आएंगी। अगर ये हल बराबर है तो बहुत अच्छा है, अगर ये हल्का सा मोटा भी इससे तो भी कहा जाएगा ये भी अच्छा संकेत है, ये भी खराब नहीं है। विवाह रेखा जितनी साफ होगी, कटी पिटी नहीं होगी, ये होती विवाह की रेखा, ये जितनी साफ होगी कटी पिटी नहीं होगी, यहां पर ऐसे ऐसे करके रेखाएं होती, ज़्यादा रेखा होना ज़्यादा खराब है, ठीक है, फिर मैं कभी बताऊंगा आपको। जितनी साफ होगी, जितनी कटी पिटी नहीं होगी, क्रॉस या कोई निशान है, द्वीप है, धब्बा है, तिल है, ये सब चीज़ें अगर कहा जाए अशुभ संकेत देते हैं। ये सब चीज़ें अगर कहा जाए निगेटिव हैं। अगर जितनी साफ है, कोई विशेष दाग धब्बा नहीं है, तो ऐसे में कहा जाएगा विवाह अच्छा होगा, विवाह चलेगा भी, उसमें कहीं कोई दो राय नहीं है, या प्रेम संबंध भी ठीक होगा। अगले वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी। अपने अनुभव कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करिएगा।
बाकी आ, अच्छा लगे कार्यक्रम तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगले वीडियो में फिर आप सभी से मुलाकात होगी। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।